आईए दोस्तो, आज हम बात करते हैं इस खूबसुरुष से जिनने दिखने वाले जानवर नील गाये की, जिसे हम बिल्यू बुल भी कह सकते हैं। दोस्तो, जब हम जंगल में, या खेतों में, या खुले मेदानों में इस जानवर को घूमते हुए देखते हैं, तो हमारे मन में बहुत सारी जिग्यासाई जाल जाती है। कई बार आता है, मन में क्या घुड़े की तरह इस पे सवारी की जा सकती है। क्योंकि कभी घुड़ा भी जंगली जानवर था। फिर मन में आती है, क्या नील गाये किसी इंसान को अपने साथ रहने के लिए अलाउगरेगा। क्योंकि घुड़े के सिंग नहीं होते दोस्तों और इस जानवर के सिंग होते है। तो हो सकता है इनसान ने कभी ने कभी तो इसको पालने की या पालतु बनाने की कोशिश की होगी। लेकिन ये इतना खतरनाख है जो आज तक इस जानवर को इंसान ने पालतू नहीं बनाया दोस्तों ये सारे बहुत सारे कुश्यन आते हैं इनके उपर हम चर्चा करते हैं तो दोस्तों ये एक ऐसा जानवर है जो कहते हैं सबसे ज़ज़ेदा डर्पोख है लेकिन दोस्तो सबसे ज़ज़ेदा खतरनाग हुई है क्योंकि जब इन्टरनेट से उठा के हम इसको इसके बारे में इध्यन करते है तो दोस्तो बहुत सारी ऐसी चीजे जानकारी है अमको मिल जाती है जिससे हमारी रूहें काप जाती हैं, हाँ दोस्तों, वो कौन-कौन सी जानकारी है, सबसे पहली जानकारी तो यह है, कि नील गाय कभी पालतू नहीं बनाया जा सकता, जिसने भी नील गाय को पालतू बनाने की कोशिश किये दोस्तों, उस इंसान का नील गाय में मडर तो नही और उस समय ये या तो अपने आप से फाइट करता है या इसके सामने जो भी वाइल्ड अनिमल कुछी भी आ जाता है उससे फाइट करने की कोशिश करता है और दोस्तों यही कारण है कि यह जहान बर आज तक पालतू नहीं बनाया जा सका हीरन बगएरा कुछ भी बना लिए अ अब यहां इस में देख सकते हैं इसा लगता जिसे इस अंकल ने इसको पालतू बना रखा लेकर नहीं दोस्तों किसी खेत में ऐसे ही जब मैं वह से घुजर रहा था तो मैंने देखा एक अंकल के साथ आ सामने सामने आगे आगे नील गाय जा रही है तो दोस्तों प्लीज यार यह वीडियो को मैं जानकर अच्छी लगी हो तो इसको एक बार सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर देना